नमस्कार, कैसे हो आप सब? घर में बैठे हो, कोई काम नहीं है तो जाइए किचन में और उठाइए कढ़ाई और उठाइए चाकू और कुछ बनाते हैं नया। तो चलिए आज कुछ नया बनाते हैं, जैसे कि गुजराती स्टाइल में poha. तो poha बनाने के लिए सबसे पहले हम ये सभी इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे, और नहीं तो मैंने इस सभी इंग्रेडिएंट्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप वहाँ से नोट कर सकते हैं। poha बनाने के लिए सबसे पहले हम फ्लैटेंड राइस मीन्स चूड़ा लेंगे। चूड़ा लेने के बाद हम उसको दो से तीन बार हम उसमें नॉर्मल वाटर से धो लेंगे। नॉर्मल वाटर से दो तीन बार हम उसको धो लेंगे, क्योंकि राइस में स्टार्च होता है और चूड़ा हमारा राइस से बनता है, तो हम स्टार्च को अच्छी तरह से धो लेंगे। दो तीन बार धोने के बाद उसका स्टार्च निकल जाएगा। उसके बाद हम एक स्ट्रेनर की मदद से हम उसे छान लेंगे और उसको हम ड्राई होने के लिए साइड में छोड़ देंगे। उसके बाद हम poha में जो वेजिटेबल्स जाता है उसको हम बना लेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में तेल डाल के एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। हमारा तेल गर्म हो रहा है। उसके बाद हम उसमें chop ginger garlic, chop ginger और चिली डाल देंगे। उसके बाद हम उसमें ऑनियन डालेंगे चॉप्ड किया हुआ। उसके बाद हम उसमें चॉप्ड बीन्स डालेंगे जो मैंने सब काट के पहले से रख लिए हैं। उसके बाद हम थोड़ा अच्छी तरह से उसको भूनने के बाद हम उसके बाद उसमें और सारे सब वेजिटेबल्स डालेंगे। उसके बाद हम उसमें कैरेट डालेंगे जो मैंने चॉप करके रख लिया हुआ है। उसके बाद हम उसमें चॉप्ड कैप्सिकम डालेंगे। फिर हम उसको अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनने से हमें हमारा सब भूनने से हमारा वेजिटेबल का फ्लेवर बढ़ जाएगा। जितना भूनेंगे उतना अच्छा है हमारे लिए, क्योंकि भूनने से टेस्टी होगा और थोड़ा जले हुए का टेस्ट आएगा। हमारा भून ये वेजिटेबल्स भून गया है। हम उसमें अब पीनट्स या पीनट्स मीन्स बादाम डालेंगे। उसके बाद हम फिर भून लेंगे, क्योंकि बादाम ये अनकुक है, इसको भूनने के लिए कम से कम दो मिनट चाहिए। तो इसी साथ साथ हमारा वेजिटेबल भी भू भुन जाएगा। हमारा अब वेजिटेबल भून के रेडी है। उसमें लास्ट में हम उसमें टमाटो चॉप टमाटो डालेंगे, क्योंकि टमाटो बहुत सॉफ्ट होता है, वो बहुत जल्दी कुक हो जाता है, इसलिए हम उसको लास्ट में डालेंगे। उसके बाद हम उसमें इंडियन स्पाइसेस डाल लेंगे, जिसमें से हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार हल्दी डालेंगे, स्वाद अनुसार चिल्ली पाउडर डालेंगे। उसके बाद उसमें हम कोरिएंडर पाउडर डालेंगे। उसके बाद उसको हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। थोड़ी देर भुने भून जाने के बाद हम उसमें चूड़ा को डाल लेंगे। चूड़ा मीन्स जो फ्लैटन राइस मैंने हम लोग सोख करके रखे हुए थे, उसको डाल लेंगे अच्छी तरह से। उसको डालने के बाद हम उसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद मिलाते टाइम मिलाते समय हमें ध्यान देना है कि अच्छी तरह से सभी मसाला मिल जाए, इसलिए हम उसको अच्छे से दो मिनट के लिए ऊपर नीचे साइड क्रिस क्रॉस करके हम उसको मिला लेंगे। हमारा ये मिल के रेडी है। उसके बाद हम इसको दो से तीन मिनट तक लीड ढक के कुक होने के लिए छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से मीडियम हाई फ्लेम में कुक करेंगे। ये हमारा दो से तीन मिनट कुक हो गया है और हमारा poha बन के रेडी है। देखिए ऐसा ही इसका कलर चाहिए और यही हमारा गुजराती स्टाइल का poha है। और आप इसमें कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, मैंने कड़ी पत्ता नहीं डाला है। आप कड़ी पत्ता डालिए, उससे आपका और अच्छा फ्लेवर बढ़ जाएगा। तो आप इसे टेस्ट करके बताइए कैसा लगता है मुझे। तो आज बस इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त। कल कल फिर मिलेंगे इसी जगह इसी वक्त पे एक न्यू वीडियो के साथ। इसी तरह कुकिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Press the subscribe button and press the bell button.